हलो फ्रेंट्स मैं हूं अन्य पुर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में आज मैं बनाने वाली एक और टीस्टी क्रिस्पी क्रंची यमनी स्नैक्स इटली बैटर बोंडा ये इटली या दोसी के लिफ्ट और बैटर से बनता है तो देखते कैसे बनाते हैं इसके लिए म दोसी के बैटर को मैं ले रही हूं एक बावल में ये लिफ्ट और बैटर से मैं बना रही हूं आप चाओ तो फ्रिश बैटर से भी बना सकते हो इटली या दोसी के बैटर से उसके बद मैंने इसमें डाला बारिक कटा हुआ प्याच बारिक कटी धनिया पत्ती बारिक कटी करिया पत्ती को भी मैं डाल रहे हूँ बट काटके डाल रहे हूँ डालके अब मैं इसमें डाल रहे हूँ नमक अकॉर्डिंग टेस्ट आप डालना है उसके पहले मैंने डाला जीरा जीरा के बाद नमक अब मैं डाल रहे हूँ चाबल का आटा है यह अगर आपके पास चाबल पिसकेullen देख सकते नहीं ये बहुत ज्यादा गाड़ा हैं नहीं ये बहुत ज्यादा बतला है, बस इस कंसिस्टेस का हमारा बैटर होना चगे हैं अब मैने तेलगरम और रध दिया हैं,ये मैसे में डाल रही हूँ हमारा इडली का बैटर हमा 신ोन से डाल ही हैं अब चाहों तो हाथ से भी डाल सकते हों, ये तेल μέrhe डालने के बद काफी ज़ाधा फुल जाते हैं, तो आप ठोड़ा कमई डालना अब मैंने चार बॉन्डे डालें, मैं आपको दिखा दे रही हूँ, अब देख सकते हैं, यह थोड़े से फुल गया है, मतलब जितना मैंने डाला है, उससी वो साइस थोड़ा बड़ा हो गया है, अब मैं इनको मीडियम हाई फ्रेम पे फ्राइब कर रही हूँ, अब मैंने यह पलटते हुए, कृस्पी होते तक या ग्वोल्डर ब्राओन होते तक, हमें इने फ्राइब करना है, मैं इससे अच्छे से फ्राइक कर रही हूँ, और इससे निकाल रही हूँ प्लेत में, प्लेट में निकालकर, मैं आपको भॉन्डे डालकर दिखा रही हूँ, हाथसे बढ़े नहीं डालना है क्योंकि औल में डालते साथ यह फुलकी दुगने हो जाते हैं यह लेफट और इडली के बैटर से बनता है आप चाहओ तो फ्रिश बैटर से भी बना सकते हो लेफट और बैटर से बनाने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा लेगा बैटर दोल सा खट्टा हो जाएगा बोंडे भी थोड़े खट्टे खट्टे क्रिस्पी क्रिस्पी बहुत अच्छे लगेंगे यह बोंडे साउथ का फीमस डिश है साउथ की हर स्ट्रेट में जनरली आपको यह खाने को मिलीगा और वहाँ पे एक स्पेशल तीखी चट्टे के साथ इने सर्फ किया जाता है अब यह बोंडे भी बन गए मैंने निकाल रही हूँ और इसी तरीके से मैं बाकी सारे बोंडे को फ्राइग कर लोगी यह बहुत जल्दी बनता है अगर आपके पास लिफ्ट और इटली बैटर है तो बस उसमें एक पैश काटके डालो और फटाफट बना लो यह बोंडे भी बन गया है मैं इकाल रही हूँ प्लेट में और मैंने इसे सर्फ किया टमैटो सॉस और नारियल चितनी के साथ आप बिना चितनी के ऐसे भी इसे खा सकते बहुत टेस्टी लगेगा आप भी यह टेस्टी बंडे बनाएए अगर अच्छा लगा हूँ तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करें थैंक्यू